Hello my dear friends, welcome to Well Academy. My name is Lamiya Naseem और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे type of thermodynamic system. But उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब तो हमारी सेकंड सीरीज स्टार्ट हो गई है। ऑलरेडी हम लोग Fluid Mechanics के बहुत सारे लेक्चर कवर कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है उसकी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, जाइए देखिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्लोज सिस्टम के बारे में समझेंगे। क्लोज सिस्टम क्या होते हैं, ओपन सिस्टम क्या होते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम हमारे क्या होते हैं। तो क्लोज सिस्टम वो सिस्टम है जो मास ट्रांसफर नहीं करते हैं। ओके, तो यहां पर अगर मैं डेफिनेशन लिखूं, in close system, in close system mass transfer is not allowed. Okay, close system में क्या होता है, मास ट्रांसफर अलाउड नहीं होता, मास का कोई भी ट्रांसफर नहीं होगा, इसलिए इस सिस्टम को हम लोग कंट्रोल मास सिस्टम भी बोलते हैं। Okay, it is also called, it is also called control mass system, control mass system. Okay, तो क्लोज सिस्टम में हमें ये समझ आ गया मास का कोई भी ट्रांसफर नहीं होता है, तो क्या एनर्जी का ट्रांसफर होगा? डेफिनेटली एनर्जी का ट्रांसफर होगा। ओके, तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, एक, एक कोई वाटर बॉटल ले लीजिए आप नॉर्मल प्लास्टिक की। ओके, अब इसमें आपने क्या करा, इसमें आपने वाटर को फिल कर दिया। तो वाटर को फिल कर दिया आपने, पहले कुछ देर फ्रिज में लगाया, इसके टेम्परेचर को डिक्रीज करा, इसको थोड़ा ठंडा कर दिया, फिर आपने क्या करा, इसको नॉर्मल रूम पर रख दिया फ्रिज से निकाल कर। तो होगा क्या, कुछ देर के बाद इसका जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाएगा और रूम टेम्परेचर तक ये बॉटल का जो हमारा टेम्परेचर है वो पहुंच जाएगा। इसका मतलब क्या है, टेम्परेचर बढ़ने का मतलब क्या है, कुछ ना कुछ एनर्जी का ट्रांसफर हुआ है। ओके, एनर्जी का ट्रांसफर हुआ है, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर एनर्जी ट्रांसफर हो रही है। तो एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, बट क्या जो वाटर बॉटल है इसमें जो वाटर है क्या उसके मास में कोई भी फर्क पड़ेगा? अगर कैप लगा हुआ है, ये बंद है, तो मास में कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसका मास अगर आपने, अ, 700 लीटर पहले था तो अभी भी 700 लीटर ही रहने वाला है। ओके, तो ये हमारा सिस्टम जो है ये हमारा क्लोज सिस्टम है। अब जनरल एग्जाम्पल्स अगर हम लोग देखें, अगर मैं आपसे जनरल एग्जाम्पल की बात करूं तो एक कोई भी रिजिड कंटेनर ले लिए, रिजिड कंटेनर में आपने क्या करा, गैस के मॉलिक्यूल्स ले लिए। ओके, ये हमारा क्या है, ये हमारा है क्लोज्ड रिजिड कंटेनर। तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया क्लोज सिस्टम का। अगर एक और एग्जाम्पल आप देखो इंटरनल कंबशन इंजन वाला, तो इंटरनल कंबशन इंजन को अगर आप देखोगे तो ये भी क्या होता है, चारों तरफ इसके रियल बाउंड्रीज होती हैं, तो ये भी हमारा क्या हो गया, इंटरनल कंबशन इंजन, ये भी हमारा एग्जाम्पल होता है क्लोज सिस्टम का। तो close system does not allow mass transfer, it allows only energy transfer. Energy transfer होती है बट मास ट्रांसफर नहीं होता है। क्लोज्ड रिजिड कंटेनर के बारे में ध्यान रखिएगा, इसमें भी हम लोग नीचे बर्नर लगा के इसके टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं और जो भी हमारी रिक्वायरमेंट होती है उसे हम पूरा करते हैं। इंटरनल कंबशन इंजन में भी हम लोग गैस का यूज़ करते हैं और जो भी हमारी रिक्वायरमेंट होती है, जो भी हमें वर्क चाहिए होता है, ये वर्क हम लोग इस पर्टिकुलर इंजन से ले लेते हैं। ओके, अब बात करते हैं ओपन सिस्टम की। तो ओपन सिस्टम कौन सा सिस्टम है? ओपन सिस्टम मास तो ट्रांसफर करता ही करता है, साथ में एनर्जी भी ट्रांसफर करता है। ओके, तो इसकी मैं डेफिनेशन लिखूं तो क्या लिखूंगी? Open system allow mass transfer, okay, open system allow mass transfer as well as energy transfer, energy transfer. अब अगर मैं ओपन सिस्टम के एग्जाम्पल लूँ तो बहुत सारे ओपन सिस्टम के एग्जाम्पल आपको दिख जाएंगे। For example nozzle, okay, nozzle जो है हमारी, वो हमारी ओपन सिस्टम का एग्जाम्पल है। Turbine, turbine is also example of open system. आपका पंप, पंप भी हमारा, आपके घरों में जो पंप होता है वो भी पंप हमारा क्या है, एक ओपन सिस्टम है। उसके बाद थ्रॉटलिंग वॉल्व, ये सारे जो एग्जाम्पल्स मैं लिखवा रही हूँ ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। आपको ये ऑप्शन में दे देगा और पूछेगा which which one of the following is the example of open system. वहाँ पर रिजिड कंटेनर भी होगा, इंटरनल कंबशन इंजन भी होगा, नोजल भी होगा, थ्रॉटलिंग वॉल्व आपका एग्जाम्पल हो जाएगा और वहाँ पर आपको बताना होता है कि कौन सा ओपन सिस्टम है। ओके, तो यहाँ पर nozzle, turbine, pump, throttling valve, heat exchanger, okay, HMT में जो पढ़ते हैं हीट एक्सचेंजर भी हमारा ओपन सिस्टम का एग्जाम्पल है, एक्सेट्रा। तो ये कुछ मेन जनरल एग्जाम्पल्स हैं जिनके बारे में हम लोग इंडिविजुअल भी पढ़ेंगे। इंडिविजुअली भी मैं आपको नोजल, टरबाइन, पंप ये सारी चीज़ें समझाने वाली हूँ, तो ये आप जनरल एग्जाम्पल्स याद रखिएगा फॉर ओपन सिस्टम। अब बात करते हैं what is isolated system. Isolated system एक ऐसा सिस्टम है जो ना ही मास ट्रांसफर करता है और ना ही एनर्जी ट्रांसफर करता है। एक बहुत ही जनरल एग्जाम्पल आपको पता है, आपको याद होगा, वो सेलो की बॉटल आती है, ओके, सेलो की बॉटल आपको याद होगी, स्टील की, जो आप अपने कॉलेज में यूज़ करते हो, जिसमें पानी अगर आपने इसमें गर्म रखा तो 10 घंटे तक गर्म रहता है, ठंडा रखा तो 10 घंटे तक ठंडा रहता है। तो ये हमारा जो सिस्टम है that is called isolated system. अब बात ये आती है कि 10 घंटे तक ठंडा रहता है, मगर उसके बाद तो एनर्जी लूज करता ही है ना, उसके बाद तो पानी का टेम्परेचर बढ़ने ही लगता है ना, या अगर आपने इसमें टी रखी है तो टी का टेम्परेचर लूज करने ही लगता है ना। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इस वजह से हो रहा है क्योंकि 100% आइसोलेटेड सिस्टम एग्जिस्ट ही नहीं करता।
ओके, तो ये एक आइसोलेटेड सिस्टम है जहां पर ना एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है और ना ही मास का ट्रांसफ़र हो रहा है। और सेकंड बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आप याद कर रखिएगा, हमारा universe. Universe is the example of isolated system. Universe ना ही मास ट्रांसफ़र करता है और ना ही एनर्जी ट्रांसफ़र करता है। एक फॉर्म से एनर्जी दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। ओके, तो ये याद रखिएगा आइसोलेटेड सिस्टम का। थर्मस फ्लास्क आप एग्जाम्पल में लिख लीजिएगा, डेफिनेशन मैं आपको लिखवा देती हूँ। Isolated system, isolated system does not allow mass transfer, does not allow mass transfer as well as energy transfer. Okay, तो आपको वो बॉटल तो याद ही रहेगी, वो बॉटल तो आप लोग यूज करते रहते हो। मैं एग्जाम्पल में लिख देती हूँ universe. Universe is the best example, universe is the best example for isolated system. Okay, ये आप ध्यान रखिएगा, आइसोलेटेड सिस्टम हमारा यूनिवर्स होता है। और यहाँ पर ओपन सिस्टम के कुछ एग्जाम्पल्स याद रखिएगा, nozzle, turbine, pump, throttling valve. अब यहाँ पर आपने देखा क्लोज सिस्टम में मास ट्रांसफर अलाउ नहीं था, इसलिए हमें इसे कंट्रोल मास सिस्टम बोल रहे थे, क्योंकि मास हमारा रेस्ट्रिक्टेड था, मास हमारा कहीं पर भी नहीं जा रहा था। जबकि ओपन सिस्टम में हमारा क्या था, ओपन सिस्टम में मास ट्रांसफर अलाउ था, एनर्जी ट्रांसफर भी अलाउ था। तो यहाँ पर अगर आप ओपन सिस्टम को देखोगे तो ओपन सिस्टम में आपको दिख रहा है कि इस तरीके से मास का ट्रांसफर हो रहा है। तो सपोज कर लीजिए इस तरीके से आपके पास कोई सिस्टम है, इधर से मास आ रहा है एम वन, इधर से मास निकला जा रहा है, इधर से मास आ रहा है, इधर से मास निकला जा रहा है। तो यहाँ पर आप इसे कंट्रोल मास सिस्टम नहीं बोल सकते। यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, एक सर्टेन वॉल्यूम को कंसिडर करना पड़ेगा, उस वॉल्यूम में मास इधर से आएगा निकल जाएगा, मास आएगा निकल जाएगा। ओके, क्योंकि मास ट्रांसफर अलाउड है ना ओपन सिस्टम में। तो यहाँ पर हम लोग बोलते हैं it is also called as control volume, control volume system. Okay, तो ये हमारे तीनों टाइप हो गए Thermodynamics System के। अब मैं जो कल वीडियो आने वाली है आपके पास उसमें डिस्कस करूंगी थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज को। ओके, थोड़ा सा मैं आपको बताती हूँ, आप सुन लो। थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहला पार्ट क्या है हमारा, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज, और सेकंड पार्ट हमारा क्या है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज। वो सारी प्रॉपर्टीज जो मास डिपेंडेंट होती हैं उसे हम लोग बोलते हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज, और वो सारी प्रॉपर्टीज जो इंडिपेंडेंट ऑफ मास होती हैं उसे हम लोग बोलते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टीज। अब ये जो मैंने आपको बताया ये अधूरी डेफिनेशन है, ये आपको भी पता होगी। मैं जो कल आपको बताने वाली हूँ, कल की वीडियो में आप जब ये प्रॉपर्टीज मुझसे पढ़ोगे तब मैं आपको एक और क्राइटेरिया इसके साथ दूंगी जिसके साथ आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ओके, जो मैंने आपको बोला अभी mass dependent and mass independent correct है बट इनकम्प्लीट है। और आप भी जरा बुक में चेक करिएगा कि कंप्लीट डेफिनेशन क्या है, और कल मेरे साथ आके जुड़िए, हम और आप मिलके थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी के कॉन्सेप्ट को बहुत ही डिटेल में अच्छे से डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।